क्या गुजरी होगी उस बूडी मा के दिल पर जब उसकी बहुने कहा मा जी आप अपना खाना बना लेना मुझे और उन्हें आज एक पाटी में जाना है बूडी मा ने कहा बेटी मुझे ग्यास चुला चलाना नहीं आता तो बेटे ने कहा मा पास वाले मंदिर में आज भणडा रहा है तो मोहा चली जाओ ना खाना बनाने कोई लौबत ही नहीं आएगी मा चुप चाप अपनी चपल पहन कर मंदिर की और हो चली यहाँ पूरा वाक्या दस साल का बेटा रोहन सुन रहा था पार्टी में जाते वक्त रास्ते में रोहन ने अपने पापा से कहा पापा मैं जब बहुत बड़ा आद्मी बन जाओंगा ना तब मैं भी अपना घर किसी मंदिर के पास ही बनाओंगा मा ने बड़ी उचसुकता आवश पूचा क्यों बेटा रोहन ने जो जवाब दिया उसे सुनकर उस बेटे और बहु का सिर शर्म से नीचे चुक गया जो अपनी मा को मंदिर में छोड़ा आये थे रोहन ने कहा क्योंकि मा जब मुझे भी किसी दिन ऐसी ही किसी पार्टी में जाना होगा तब तुम भी तो किसी मंदिर में भणडारे में खाना खाने जाओगे न और मैं नहीं चाहता कि तुम्हें दूर के मंदिर में ना जाना पड़े पत्तर तब तक सलामत है जब तक वो परवत से चुड़ा है पत्ता तब तक सलामत है जब तक वो पेट से चुड़ा है क्योंकि परिवार से अलग होकर आजादी तो मिल जाती है लेकिन सम्सकार चले जाते है एक कब्र पर लिखा था किसको क्या इलजाम दे दूं दोस्तों जिन्दगी में सताने वाले भी अपने थे अर्द अपनाने वाले भी अपने थे अच्छे लगे तो जरूर शेयर करना हूँ